सो हे वोट सब गाईस कैसा आप सबी लोग सो आज किस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करेंड वाला हूं वन प्लस नोड टू 5G डिवाइस के बारे में और इसके ओक्सिजन ओस्टेटीन बेस्ट और एंडू 13 के अप्टेट के बारे में अब यहाँ पर ऐसे बहुत सारे वन प्लस के डिवाइस है इंडिया में और गलोबल में जिनके दर ओक्सिजन ओस्टेटीन बेस्ट और एंडू 13 का बीटा और ओफिशल अप्टेट अना वो रिलीस हो चुका है और रिसेंट्ली 1 plus 8, 1 plus 8 Pro, 1 plus 8T और 1 plus 9R, 1 plus 9RT ऐसे बहुत सारे डिवाइस हैं जिनके लिए अप्टेट और वो यहाँ पर रिलीस किया गया है तो वीडियो कुए आपने प्रेट देखते रिए और वीडियो अगर आपको ये पसंद आ रही है तो आपको वीडियो को लाइक कर लिए। मैंने कुछ दिन पहले आपके साथ में एक वीडियो आना वह आपड़ शेयर करी ती जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि OnePlus के ओर से जो Oxygen OSTATIC का अप्टेट सेड्यूल अना टाइम लाइन है उसको आपर रिलिस किया गया है और उस अप्टेट की जो टाइम लाइन है वह आप लोग आपर देख सकते हो और इस शेड्यूल के अंदर आपको OnePlus Nord 25G जो डिवाइस है इसका नेम है वो भी देखने को मिलता है अब सभी डिवाइ तो ये H1 क्या है? H1 के अंदर आपको बहुत सारे मंत मिलते हैं January, February, March, April, May, June जो ये 6 मंत आपको मिलते हैं इसके पीछे का जो रिजन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि आपर OnePlus के जितने भी जो डिवाइस है वो रिलिस हो चुके हैं ओनली 3 डिवाइस है जो कि अब भी पेंडिंग में चल रहे हैं जिनके लिए जो अपटेट है वो यहाँ पर आ जाएगा दिस्थाम पर मन्त के अंदर उसके बाद में 2 डिवाइस यहाँ पर रहेंगे OnePlus Note 2 और एको डिवाइस है OnePlus Note CE 5G इनके लिए अपटेट है वो आपको फेबरेरी और मार्च का मन्त है इसके अदर देखने को मिल सकता है और इस अपटेट की रिगार्डिंग कोई भी इन्फोर्मेशन है वो OnePlus के उसे साम निकल के आती है या फिर अपटेट है वो रिलिस हो जाता है ज़रूर से मैं आपके सा प्रवाइड करा दूँगा सुगा इस आज की वीडियो पसे तरहीं वीडियो कर आपको यह अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मैं मित आपको ने चुट में तब तक के लिए जेगिन वन्दे मातरम